नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, दुनिया भर के कई सारे देश यहाँ पर अपनी डिपेंडेंस को चाइना के ऊपर से कम करना चाहते हैं और वहीं पर साथ ही में यूएस एंड ऑस्ट्रेलिया भी इस रेस में जुड़ चुके हैं। यहाँ पर यूएस और Australia basically rare earth minerals के लिए एक नई सप्लाई चेन बनाना चाहते हैं जिसमें कि वो चाइना के ऊपर डिपेंडेंस ख़त्म कर दें, यानी कि they want to make a supply chain which is free of China for the supply of rare earth minerals, right. यहाँ पर इस वीडियो में हम बात करेंगे Rare Earth Minerals क्या होते हैं और यूएस और ऑस्ट्रेलिया इसमें किस तरीके से प्रोग्रेस कर रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को यदि आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। StudyIQ की ऐप जो कि गूगल प्ले स्टोर पर उपलब्ध है, इस ऐप के थ्रू आप घर बैठकर या फिर कहीं पर भी UPSC IAS की परीक्षा की तैयारी आराम से कर सकते हैं। इस ऐप के ऊपर स्मार्ट कोर्स अवेलेबल है और इस कोर्स के ऊपर ईएमआई ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं। सो जल्दी से जाइए, ऐप को डाउनलोड कीजिए और इस कोर्स का फ़ायदा उठाइए, राइट। कुछ ही दिन पहले हमने एक वीडियो बनाई थी और इस वीडियो में भी हमने इसी चीज़ के बारे में बात की थी किस तरीके से जो देश हैं वो अपनी चाइना के ऊपर निर्भरता को कम करना चाहते हैं, राइट। इसमें इंडिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया ये तीनों देश मिल करके एक ऐसी सप्लाई चेन बनाना चाहते हैं जिसमें कि इनकी डिपेंडेंस चाइना के ऊपर कम हो, राइट। इसी के साथ कई सारे और देश हैं दुनिया में। अगर आप देखें यूरोपियन यूनियन जो है ये अपनी डिपेंडेंस को चाइना के ऊपर कम करने में इंटरेस्टेड है, right. At the same time जब कोरोना वायरस स्टार्ट हुआ तो उसके पहले ही यूएस और चाइना के बीच में चल रही ट्रेड वॉर जो है वो और ज़्यादा इंटेंसिफाई हो चुकी थी और इस इंटेंसिफिकेशन में यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि हम यहाँ पर जो वैश्विक आपूर्ति श्रृंखलाएं हैं यानी कि जो ग्लोबल सप्लाई चेन्स हैं हम इनको चाइना से निकालना चाहते हैं जितनी जल्दी हो सके, राइट। इसी के चलते यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया और USA basically rare earth minerals को लेके कोऑपरेशन कर रहे हैं। अब आपको बता दूं ये न्यूज़ वैसे पुरानी न्यूज़ है, यानी कि ये न्यूज़ नवंबर 20, 2019 में बेसिकली बातचीत शुरू हो चुकी थी, लेकिन अब हम इसकी बात इसलिए कर रहे हैं बिकॉज अब इसको लेके जो प्रोग्रेस है, प्रोग्रेस बहुत ज़्यादा तेज़ी से हो रहा है और बहुत ज़्यादा एंथुजियाज्म से दोनों कंट्रीज़ आगे बढ़ रही हैं। Clear? Before we move forward सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे रेयर अर्थ्स या फिर रेयर अर्थ एलिमेंट्स क्या होते हैं। सो बेसिकली यदि आप पीरियोडिक टेबल से यहाँ पे फेमिलियर हैं सो आपको बता दूं कि rare earths they are a group of 17 chemical elements which are used in everything from hitech consumer electronics से लेकर मिलिट्री इक्विपमेंट। ये इनकी बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन होती है, राइट। जो आपके हाईटेक कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स है, फॉर एग्जांपल जो आपकी बहुत ही हाई रेंज्ड एलईडीज़ होती हैं, टीवीज़ होते हैं, राइट। इसके अलावा मिलिट्री इक्विपमेंट्स में बहुत जगह पे काम आता है, स्पेशली रेडार इक्विपमेंट्स में, सर्वेलेंस इक्विपमेंट्स में।
ये जो भी टेक्निकली एडवांस्ड आपकी यहाँ पर इक्विपमेंट होती है उन सभी में रेयर अर्थ एलिमेंट्स का बहुत बड़ा योगदान रहता है, राइट। अगर हम ये 17 केमिकल एलिमेंट्स की बात करें तो यहाँ पर एक तो आते हैं इसमें 15 लैंथेनाइड्स और साथ में दो और आते हैं स्कैंडियम और येट्रियम। अब स्कैंडियम और येट्रियम इवन दो लैंथेनाइड्स नहीं हैं, लेकिन क्योंकि इनकी जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ हैं वो मोटी-मोटी सेम हैं, इसीलिए ये रेयर अर्थ वाली कैटेगरी में फॉल करती हैं। अब एक सवाल ये भी आता है कि असल में इनको रेयर क्यों कहा जाता है। सो यहाँ पर थोड़ी सी कंफ्यूजन है। रेयर अर्थ बेसिकली इनको इसलिए नहीं कहा जाता बिकॉज ये धरती में बहुत कम पाए जाते हैं। इनफैक्ट ये धरती में अच्छी खासी मात्रा में पाए जाते हैं। एक या दो रेयर अर्थ एलिमेंट्स को अगर आप छोड़ दें तो यहाँ पर कई सारे रेयर अर्थ एलिमेंट्स ऐसे हैं जिनकी मात्रा इनफैक्ट बहुत ही ज़्यादा है। अगर आप देखें सीरियम जो कि एक रेयर अर्थ एलिमेंट है, ये धरती में ट्वेंटी फिफ्थ मोस्ट अबंडेंट एलिमेंट है जो कि पाया जाता है। इनफैक्ट इसकी अबंडेंस कॉपर से भी ज़्यादा है। सो, सवाल ये आता है कि इनको रेयर कहा क्यों जाता है। असल में इनको रेयर कहने के पीछे कारण दूसरा है। बेसिकली क्या होता है, जो रेयर अर्थ एलिमेंट्स होते हैं ये रेयर अर्थ मिनरल्स के बीच में पाए जाते हैं। जो रेयर अर्थ मिनरल्स हैं वो आपको एक जगह पे एक साथ नहीं पाए जाते, दे आर टिपिकली डिस्पर्स्ड, ठीक है, वो जगह जगह पे पाए जाते हैं और उसमें भी जब वो जगह जगह पे पाए जाते हैं they are not often found concentrated in the rare earth minerals. यानी कि मान लीजिए आपको धरती में एक रेयर अर्थ मिनरल मिला, उसमें कितना ज़्यादा रेयर अर्थ एलिमेंट होगा इस पे डिपेंड करता है, right. So rare earth element अक्सर उस मिनरल के अंदर बहुत ही कम होता है, जिसकी वजह से जो इकोनॉमिकली एक्सप्लॉइटेबल डिपॉजिट है वो आपका काफ़ी कम मिलता है। सो यहाँ पर ये बात आती है कि असल में इसको रेयर इसलिए कहा जाता है because of the difficult economic exploitation prospects. यहाँ पर इनको इकोनॉमिकली एक्सप्लॉइट करना मुश्किल हो जाता है, जिसकी वजह से इनको रेयर कहा जाता है। चलिए आगे देखते हैं, अगर हम इनकी रिजर्व्स की बात करें सो रिजर्व्स के केस में काफ़ी सिंपल है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे रिजर्व्स दुनिया भर में सबसे ज़्यादा है चाइना के पास, ठीक है। रिजर्व्स के केस में आप देख सकते हैं बेसिकली चाइना सबसे टॉप पर है, उसके बाद आपका आता है ब्राज़ील, ये बाकी कंट्रीज़ भी वगैरह वगैरह आती हैं, ठीक है। इसमें आपका यूएसए के पास भी अच्छे खासे रिजर्व्स यहाँ पर पाए जाते हैं। लेकिन जहाँ पर मैं आपका ध्यान दिलाना चाहता हूँ वो है ऑस्ट्रेलिया। ध्यान दीजिए ऑस्ट्रेलिया के जो रिजर्व्स हैं वो इंडिया से भी कम हैं। इंडिया के पास अगर 3.1 मिलियन टन के रिजर्व्स हैं, ऑस्ट्रेलिया के पास 2.1 मिलियन टन के रिजर्व्स हैं, राइट। लेकिन हम यहाँ पे कुछ और चीज़ बात करना चाहते हैं। अब देखिए ऑस्ट्रेलिया यहाँ पर केवल और केवल 2.8% of the world's rare earth reserves को रखती है, लेकिन बात आती है प्रोडक्शन की। अब यहाँ पर सबसे मैक्सिमम जो रिजर्व्स हैं वो चाइना के पास हैं एंड प्रोडक्शन भी चाइना की ही सबसे टॉप पर है, ठीक है। लेकिन अगर हम प्रोडक्शन की बात करें उसके बाद सेकंड नंबर पे कौन आता है? सेकंड नंबर पे यूएसए, फिर म्यांमार, फिर ऑस्ट्रेलिया। यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा है as compare to other countries. Australia की प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा है। एंड मोर इंपॉर्टेंटली यहाँ पर जो नए प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, अगर मान लीजिए दुनिया में 100 नए प्रोजेक्ट्स बनाए जा रहे हैं Rare Earth Minerals की एक्सप्लॉयटेशन के लिए, उसमें 50 से ज़्यादा प्रोजेक्ट्स जो हैं वो ऑस्ट्रेलिया में ही आ रहे हैं। कहने का मतलब ऑस्ट्रेलिया अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी को बहुत ज़्यादा रैंप अप कर रही है, बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ा रही है। अब ये यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, इसीलिए यूएसए और ऑस्ट्रेलिया ने मिलकर यहाँ पे बात चलाई है कि हम चाइना के ऊपर जो डिपेंडेंस है उसको कम करना चाहते हैं। अब ध्यान से देखिए, चाइना जो कि 35% ऑफ ग्लोबल रिजर्व्स रखती है, 70% से ज़्यादा प्रोडक्शन करती है, यूएस जैसी कंट्री भी यहाँ पे चाइना के ऊपर ही मोटी-मोटी डिपेंडेंट है, राइट। यूएस के आपको बता दूं लगभग 80% जो आपके इंपोर्ट्स हैं Rare Earth Minerals के, रेयर अर्थ एलिमेंट्स के, आई एम सॉरी, वो सभी के सभी चाइना से ही आते हैं। अब यहाँ पर इस प्रॉब्लम को कम करने के लिए यूएसए बेसिकली बातचीत कर रहा है with Australia. So first problem is कि अब उनकी जो इंपोर्ट है वो सारा का सारा चाइना से आता है। दूसरा सवाल दिमाग में ये भी आता है कि यूएसए के पास जब इतने सारे रिजर्व्स हैं तो यूएसए खुद प्रोड्यूस क्यों नहीं कर लेता। असल में इनकी प्रोडक्शन और इनकी जो प्रोसेसिंग है वो काफ़ी ज़्यादा टफ होती है और यहाँ पर उसको लेकर काफ़ी ज़्यादा खर्चे भी होते हैं। सो यूएस में there is only one operational rare earth mine in the US, although the country has no processing facilities. अब ये हैरानी वाली बात है कि एक तो रेयर अर्थ माइन भी उनके पास केवल एक है जो कि ऑपरेशनल है और प्रोसेसिंग फैसिलिटीज़ तो कोई भी नहीं है, इसीलिए उनकी जो मेजर डिपेंडेंस है वो चाइना के ऊपर यहाँ पर पड़ जाती है, राइट। अब यहाँ पर क्या होता है कि चाइना जो कि सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है, ये आपको मालूम होगा चाइना और यूएस की ट्रेड वॉर चलती रहती है, तो चाइना अक्सर इस चीज़ का इस्तेमाल करता है कि अगर आपने हमारे साथ ट्रेड टॉक्स नहीं की या फिर आपने हमारे अकॉर्डिंग ट्रेड टॉक्स नहीं की, सो उस केस में हम रेयर अर्थ के एक्सपोर्ट्स के ऊपर कोई ना कोई बैन लगा देंगे, हम कोई ना कोई इसका तरीका निकाल लेंगे कि आपको रेयर अर्थ नहीं भेजेंगे। सो बेसिकली चाइना इसको एक तरीके से लेवरेज की तरह यूज़ करता है, जिसकी वजह से यूएसए को यहाँ पे काफ़ी तकलीफ सहनी पड़ती है। इसी के चलते वो ऑस्ट्रेलिया के साथ यहाँ पर ये बातचीत कर रहा है, right. So as you can see, US Australia to unveil rare earth mineral supply chain plan. यहाँ पर ये बातचीत पिछले साल ही शुरू हो चुकी थी, जहाँ पे they are trying to secure the supply of rare earth minerals so that China को हम बाईपास कर सकें। इसके बीच में बेसिकली जो बातचीत चल रही है वो दो कंपनीज के साथ बात चल रही है। एक ऑस्ट्रेलिया की Lynas corporation limited, Lynas corporation limited दुनिया की जो है सेकंड लार्जेस्ट प्रोसेसर है। फर्स्ट लार्जेस्ट प्रोसेसर चाइना की एक कंपनी है, सेकंड लार्जेस्ट प्रोसेसर दुनिया भर में आती है लाइनाज कॉरपोरेशन, और ये यहाँ पर एक प्लांट बना रही है, प्रोसेसिंग प्लांट इन टेक्सास।
टेक्सास एक राज्य है यूएसए का, ये है लाइनास कॉरपोरेशन। आप देख सकते हैं इसकी लोकेशन यूएसए में है, ऑस्ट्रेलिया में है और ये थोड़ा बहुत मलेशिया में भी ऑपरेट करती है। सो इन सब एरियाज़ में लाइनास कॉरपोरेशन ऑपरेट करती है। और हाल ही में इसमें जो लेटेस्ट डेवलपमेंट हुई है उसमें ऑस्ट्रेलिया की एक और कंपनी है अराफुरा के नाम से, अराफुरा के नाम से जो कंपनी है इसने भी रेयर अर्थ प्रोसेसिंग को स्टार्ट कर दिया है with a US company. So ये दो बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं जिसके चलते ये कहा जा रहा है कि ऑस्ट्रेलिया और यूएसए अब काफ़ी सीरियस हैं अपनी इस सप्लाई चेन को बनाने के लिए। लेकिन यहाँ पर एक जो प्रॉब्लम आती है वो ये भी आती है, और इस चीज़ की बात हम केवल इसमें नहीं कर रहे, हर जगह हमने इस चीज़ की बात की है कि जब कभी हम चाइना से सप्लाई चेन्स को शिफ्ट करने की बात करते हैं या फिर चाइना को बाईपास करने की बात करते हैं, इसमें जो कॉस्ट इन्वॉल्व होंगी वो काफ़ी ज़्यादा होंगी, बिकॉज चाइना जो है वो सप्लाई चेन्स का सप्लायर आज से ही नहीं, वो लगभग 20 से 30 साल से चाइना इस सेक्टर में काम कर रहा है। आपको चाइना को यहाँ पे रिप्लेस करना काफ़ी मुश्किल होगा। इनफैक्ट जो एक्सपर्ट्स हैं जो कि पर्टिकुलरली इस डील के साथ वाकिफ़ हैं, यूएस और लाइनास डील के साथ जो वाकिफ़ हैं, वो खुद भी ये बोलते हैं कि प्रॉब्लम यहाँ पे क्या आने वाली है कि जो माइंस, जो माइंस यहाँ पे लाइनास के पास हैं उनमें जो Rare Earth Minerals अवेलेबल हैं उनमें रेयर अर्थ एलिमेंट्स का जो कंटेंट है वो काफ़ी कम है एज़ कंपेयर टू चाइना, जिसकी वजह से ये पूरा का पूरा जो डील है वो शायद उतना ज़्यादा प्रॉफिटेबल नहीं होगा। सो अनलेस हम इसके अराउंड कोई रास्ता ढूंढ पाते हैं तब तक हम यहाँ पर ज़्यादा आगे नहीं बढ़ पाएंगे। So the market is keeping a close eye on the US Australia alliance's growing confrontation with China. So basically in the end हम यही कहना चाहेंगे कि अनडाउटेडली इस पूरे की पूरी डील का एक काफ़ी अच्छा फ़ायदा तो ज़रूर है, लेकिन जब तक इन चैलेंजेस को एड्रेस नहीं किया जाएगा तब तक ये डील आगे नहीं बढ़ पाएगी। इसी के साथ आपसे विदा लेता हूँ। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.